हेलो फ्रेंड, ये देखिए मेरा Rose Plant है जिसमें स्केल की प्रॉब्लम हो गई। ये भी एक फंगस होता है जो हमारे प्लांट की जो स्टिक होती है ना उसको ब्राउन कर देता है, पपड़ी जैसे उस पर जमने लगती है। कोई कॉमन सी बात नहीं होती है, लोग समझते हैं ये मतलब पुराना हो गया मेरा प्लांट तो ये ब्राउन हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो स्केल प्रॉब्लम होता है, वो एक तरीके का इन्फेक्शन होता है जो हमारे प्लांट को अंदर से खोखला बनाती हैं। देखिए कितना ज़्यादा ये ब्राउन हो रहा है, स्टिक एकदम सूख सूखने लगती हैं, अंदर से एकदम मॉइस्चर ख़त्म होने लगता है। जब बहुत ज़्यादा बारिश होता है, लगातार बारिश होता है ना, हमारे सॉइल में ज़्यादा नमी होती है ना, तो मॉइस्चर ज़्यादा हो गया, ज़्यादा नमी आ गई, उससे ऐसा प्रॉब्लम होता है, फंगस बढ़ जाते हैं जो हमारे प्लांट को ख़राब करने लगते हैं। ये ज़्यादातर देसी रोज़ पे होता है, देसी Rose Plant है उस पे होता है। आप ये टूथब्रश होता है ना, उससे आप इसको रिमूव करें। एक जग पानी ले लें, उसमें डिप कर करके इसको रगड़ें, ये धीरे धीरे सारा रिमूव हो जाएगा। ऊपर से नीचे जहाँ जहाँ ये स्केल प्रॉब्लम हो सब जगह इसको रफ़ करते रहें, ये रिमूव हो जाएगा। फिर इस पर आप आधा चम्मच आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, दो तीन बूंद हैंड वॉश, एक एक गिलास पानी में मिक्स करके आप उसका स्प्रे कर दें इस प्लांट पे। दूसरे दिन इसको शावर कर दें ताकि जो भी केमिकल है वो हट जाए। कुछ प्लांट होते हैं ना, केमिकल बर्दाश्त नहीं कर पाते, उससे मर जाते हैं। लोग बोलते हैं डिटॉल डिटॉल लिक्विड या स्प्रिट का स्प्रे करने से भी प्लांट हेल्दी हो जाते हैं, पर केमिकल मैं अपने प्लांट पे यूज़ नहीं करती। आप ये यही मेथड यूज़ कीजिए। देखिए काफ़ी हद तक स्केल प्रॉब्लम रिमूव हो गया है। देखते हैं धीरे धीरे क्या होता है, हमारा प्लांट धीरे धीरे इंशाल्लाह हेल्दी भी हो जाएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you दोस्तों।